यूपी के आगरा के रहने वाले अंश उपरेती ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और मुख्या मंतरी अकलेश यादाव को एक दर्द भरा पत्र लिखते हुए आर्थिक मदद की गुहार लगाई है दरसल 11 साल का अंश पिछले 3 सालों से ब्लड कैंसर से पीडित है उसके इलाज के लिए उसके माबाप ने अपना सब कुछ बेच दिया है अब इस परिवार को खाने तक के लाले पड़ गए है इतना ही नहीं पैसे खत्म हो जाने की वज़ा से अब अंश का इलाज भी रुख गया है अंश का परिवार अब आयुर्वेदिक इलाज कराने को विवश है आगरा के गोकुलपुर निवासी कृष्ने दत्थ और पूजा का इकलोता बेटा अंश अब माबाप के दुख को नहीं देख पा रहा है इसी वज़ा से उसने पी-म मोदी और सी-म अखलेश को चिठी लिखकर मदद की गुहार लगाई है खत में अंश ने लिखा है मैं जीना चाहता हूँ मुझे अभी दुनिया देखनी है मुझे बचा लीजिए अंश ने पत्र के माध्यम से कहा परिवार की आर्थिक इस्थिती इतनी खराब हो चुकी है कि मेरा एलोपैथिक इलाज अब रोग दिया गया है अब मेरा आयरुवेदिक इलाज कराया जा रहा है किरपिया हमारी मदद करें अंश के पिता मजदूर है और एक मार्बल फैक्टरी में काम करते हैं उसके पिता के मुताबिक उनके पास जो कुछ भी था बेच दिया अब खाने के भी लाले पड़ गए हैं सभी ने जवाब दे दिया है डोक्टरों ने कहा है कि अंश के बचने की उम्मीद महज 10 पीजदी है NMF News की रिपोर्ट